सूपर मैन माज किसी कॉमिक का किरदार नहीं है बहुत से लोगों के लिए वा उनका बचपन है तो किसी के लिए हिम्मत है तो किसी के लिए प्रेंटना सूपरमेन यानी हवा में उनने वाला एक हीरो जो कि यह नए के प्रती लड़ता है और पूरी दुनिया को विनास से बचाता है लान नीले चुस्त कपडों में हावा में उनने वाला और भारी भरकम चीजों को हथेली पर उठा लेने वाला ये सूपरमेन जल्दी बच्चों से लेकर बड़े बड़ो का हीरो बने गया इसकी आखों से निकलने वाली रेड लेजर लाइट के आज भी बच्चे दिवाने हैं लेकिन आज मैं आपको सूपरमेन से चुड़े कुछ ऐसे अमेजिंग फैक्ट बताऊंगा जिनको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे और क्या आप लोग जानते हैं कि सूपरमेन के केदार को स्रापित भी माना जाता है जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना अगर आप जानना चाहते हैं क्यों तो बने रहेगा इस वीडियो में अन्ट तक आप लोग जानते हैं दुनिया में जिन्होंने सबसे पहले सूपरमेन का किरदार निभाया था उनका नाम था जॉर्ज रीफ्स और जिनकी फोटो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं वहीं है जॉर्ज रीफ्स फैक्ट नमबर टू एस फॉर इस नोट जस्ट सूपरमेन जी हाँ एस फॉर के वल सूपरमेन ही नहीं होता सूपरमेन के पिता का नाम जॉर एल है और उनकी कोस्टिम पर भी एस अक्छर छपा रहता है पर इसका मतलब केवल सूपरमेन ही नहीं होता और ओवियसली जॉर एल सूपर हीरो तो है नहीं यह अक्षर सूपर मैन के ओरीजन प्लेस क्रिप्टोनियन प्लेनिट को भी इंडिकेट करता है इस बात का जिक्र साल 1978 के प्रदर्शित सूपर मैन फिल्म कॉमिक बुक सूपर मैन बर्थ राइट और सूपर मैन की बुक सीरीज के बानबवे अंक में हुआ है और साथी साथ एक और चीज़ बता दूँ कि सुरुआत से ही सूपर मैन के पास इतनी पावर नहीं थी और आपको जानकर हैरानी होगी कि सूपर मैन पहले एक मील भी बिना थक्के नहीं चल पाता था और उसके पाद सुरुआत में उड़ने की ताकत भी नहीं थी कई बार ऐसा हुआ है कि मैन आफ स्टील रसातल की केनारे को पार कर गया और वास्तों में मर गया है जैसे कि कई सूपर हीरो के साथ होता है और हो भी चुका है जो कि वास्तों में मर चुके हैं सूपर मैन का निधर 1992 की स्रिंकला दर डेट आफ सूपर मैन के दोरान हुआ था भली ही यहां मृत्य और कौमिक बॉक इतिहास में हुई हो लेकिन इससे पहले और इसके बाद भी सूपर मैन की अन्य मौते हो चुकी है जैसी कि आप老ोगों को पता ही होगा कि सूपर मैन वर्सिस बैट मैन मूवी में सूपर मैन मर जाता है हला कि उसकी बाद वाली मूवी में सूपर मैन फिर से जिन्दा हो जाता है बट उसकी नित होती है फैक नमबर फॉर साइट सूपर मैन के फैंस को जानकर हैरानी होगी कि सूपर मैन लाइट की स्पीड से फ्लाय तो कर सकता है लेकिन वह flesh से ज़्यादा तेज नहीं है हाँ अलग कि यह बात भी सच है कि सूपर मैन के पास flesh से ज़्यादा powers है जैसा कि इस scene में साफ हो जाता है कि सूपर मैन एक पूरी building उठा कर लेके चला जाता है वो भी अपने एक हाथ पर और flesh देखता रह जाता है आप मेंसे काफी सारे लोगों को पता होगा कि जब सूपर मैन को create किया गया था तब हो एक hero नहीं बलकि एक villain था लेकिन जब उसे hero बनाये गया तब उसे sun की light से energy नहीं मिलती थी बलकि snow से energy मिलती थी यह आप लोगों को नहीं पता होगा जी हां बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप लेकिन अब सवाली आउटता है कि snow को हटा कर sun light को क्यों रख दिया गया कि अब snow से उसे power नहीं मिलती बलकि sun light से मिलती है और guys आपको जनकर हैरानी होगी कि sun की light से वो और थोड़ा कमजोर हो जाता था तो आईज जान लेते हैं कि आखिर चेंज क्यों किया गया तो guys जब भी कोई भी अगैंस्ट उसके विलन रहता था तो वो उससे जीच जाता था क्योंकि सूपर मैन जहां रहता था वहां हर दम तो snow रहती नहीं थी जी हां और सूपर मैन के पास पहले उड़ने की ताकत भी नहीं थी कि वो कहीं उड़के जा सके जहां पर snow हो और वहां पर विलन से fight कर सके और sun की light उसे थोड़ा कमजोर बना देती थी इसलिए विलन से जीच जाते थे इसलिए एक कॉमेक बुक लिखी गई जिसका नाम था दार न्यू पावर आफ सूपर मैन उसमें दिखाया गया कि अब उसे सुनो से नहीं बलगी sun की light से पावर मिलेगी तो जब आप एतनी सारी बाते जान ही ली सूपर मैन के बारे में तो आप जान लेते हैं किर केलन जिन्होंने दुनिया में दूसरी बार सूपर मैन का किरदार निभाया था उन्होंने अपनी आत्म कता में कहा कि सुरुआती दिनों में उन्होंने कुछ नॉर्मल रोल्स किये नॉर्मल मुवीज में उनके मुताबिक कुछ दिनों के बाद उन्हें सूपर मैन की मुवीज में ही काम मिलने लगे और उन्हें सूपर मैन की मुवीज में काम करना शुरू कर दिया कुछ दिनों तक तो लोगों ने उसे खुब पसंद किया और मुवी हिट और ब्लॉक बस्टर तो चली ही जाती थी या सूपर हिट तो जाती ही थी तो ऐसे में खुब कमाई होती थी कमपणी की लेकिन कुछ दिनों बाद है लोगों ने मुवी देखना बंद कर दिया सूपरमैन की क्योंकि लोग एक ही चीज़ देख देखकर बोर हो गया थे कि भाई सूपरमेन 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 बस तो इसलिए वह मुवीज फ्लॉप जाने लगी और कमपनी को बहुत घाटा होने लगा इसलिए कमपनी ने मुवीज बनाना ही बंद कर दिया सूपरमेन की तो किर कैलन ने सोचा कि उन्हें कुछ नॉर्मल मुवीज करनी चाहिए लिकिन डाइरेक्टर उन्हें नॉर्मल रोल देने में ही इसकी चाते थे और इसी तरह उन्होंने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि कैसे सूपरमेन के के केरदार ने उनका जीना मुस्किल कर दिया था और खालिक किर कैलन ही नहीं ब्रेंदन रूट जोर्च रीव्स क्रिस्टोफर रीव टॉम विलिंग और भी बहुत सारे लोगों ने जिनोंने सूपरमेन का केरदार निभाया था उन्होंने अपनी आत्म गथा में बताया है कि कैसे उनका जीना मुस्किल कर दिया था या फिर बरबाद कर दिया था उन्हें सूपरमेन के केरदार ने या फिर तो वो दुनिया में ही नहीं है इसी लिए सूपरमेन के केरदार को स्रापित माना जाता है तो गाईद आज के वीडियो में बस इतना ही कि आपको इससे पहले इसके बारे में पता था या नहीं पता था हमें कमेंट में ज़रूर बताएगा ऐसे मेजंग वीडियो के लिए यूटुब पे हमार चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और अगर आप फेस्बूक पे देख रहे हैं तो हमें फॉलो करना मत भूलेगा थैंक्स फॉर वाचिंग